सावधान, कभी कभी आप जो सामान खरीदते हैं वे एक खौफनाक रहस्य लेकर आते हैं। कभी कभी चीजें जैसी दिखती है वैसी होती नहीं। एक आम लड़की जांगसू, जिसने एक पुरानी वॉशिंग मशीन खरीदी, लेकिन इसका परिणाम इतना भयानक था कि वो खुद भी नहीं सोच सकती थी, क्योंकि यह एक खौफनाक सफर की शुरुआत थी। फिल्म की कहानी कोरिया के सियोल शहर से शुरू होती है, जहां हम देखते हैं कि कई ऐसे वेबसाइट्स हैं जहां लोग अपने पुराने इस्तेमाल किए हुए सामान बेचते और खरीदते हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि नए सामान की कीमत यहां बहुत ज़्यादा है। इसी बीच हम नोयुंग नाम के एक लड़के को देखते हैं जिसने अपना पुराना आईमैक बेचने के लिए एक ऐप पर विज्ञापन डाला है। इसका आईमैक खरीदने में एक लड़की दिलचस्पी दिखाती है, लेकिन उसकी शर्त है कि वो आईमैक को खुद जाकर देखेगी और वेरीफाई करने के बाद ही खरीदेगी। लड़का उसकी शर्त मान लेता है और उसे अपने घर का पता भेज देता है। अब सीन बदल कर एक इमारत पर आता है जहां जांगसू नाम की एक लड़की अपने वर्कर से बहस कर रही है। ये वर्कर्स गलत फिटिंग करने की वजह से उसे परेशान कर रहे हैं। जांगसू असल में एक इंटीरियर डिजाइनर कंपनी में टीम लीडर है। यहाँ उसका बॉस डायरेक्टर चुलसू एक बहुत ही सख्त और खड़ूस दिखने वाला आदमी है, लेकिन अंदर से वो जांगसू को पसंद करता है। वो उसे जरूरत से ज्यादा काम का बोझ देकर बाद में उसकी मदद करता है ताकि वो उसके दिल में अपनी जगह बना सके। जांगसू की सीनियर और उसकी सबसे अच्छी दोस्त है डल्जा। वो समझ जाती है कि डायरेक्टर चुलसू के मन में क्या चल रहा है और वो जांगसू को इस बारे में बताती भी है, लेकिन जांगसू अपने बॉस को पसंद नहीं करती और उसे दूरी ही बनाए रखना बेटर समझती है। कार में जांगसू डल्जा को बताती है कि उसकी वॉशिंग मशीन खराब हो गई है और उसकी मरम्मत का खर्चा बहुत ज्यादा आ रहा है, इसलिए वो समझ नहीं पा रही कि वो क्या करे। डल्जा उसे सलाह देती है कि वो किसी ऐप से सेकेंड हैंड सामान खरीद सकती है, वहाँ उसे कम कीमत में अच्छे सामान भी मिल सकते हैं और ये आइडिया जांगसू को बेहद पसंद आता है। सीन वापस से उस लड़के पर शिफ्ट होता है जिसका नाम नोयुंग है। हम देखते हैं कि नोयुंग बेसब्री से अपने आईमैक बायर का इंतजार कर रहा होता है। अचानक से उसे उस लड़की का टेक्स्ट आता है कि वह शहर से बाहर जा रही है, इसलिए वो अपने भाई को आईमैक खरीदने भेज रही है। अब जब उस लड़की का भाई आता है तो कुछ अजीब होता है। हम दर्शकों को उसका चेहरा नहीं दिखाया जाता, जिससे कि सस्पेंस और बढ़ जाता है। नोयुंग समझ पाता उससे पहले ही यह व्यक्ति उस पर हमला कर देता है और उसे मार डालता है। असल में किलर वही बायर था। यह शातिर किलर लड़की की तस्वीर का इस्तेमाल कर नोयुंग से बात कर रहा था। अब किलर बड़ी चालाकी से नोयुंग के फोन से दोस्तों को मैसेज भेजता है कि वो कुछ दिनों के लिए बुसान जा रहा है। उसके बाद किलर नोयुंग के घर में रखे सभी कीमती सामानों को बेचने की चाल चलता है। वो नोयुंग के आईडी का इस्तेमाल कर अलग अलग बाय और परचेज ऐप पर जाकर इन चीजों को पोस्ट करता है और उन्हें जल्द से जल्द बेचना शुरू कर देता है। इधर हम जांगसू की कहानी भी देखते हैं। वो वॉशिंग मशीन की तलाश में है और उसी ऐप से एक वॉशिंग मशीन भी खरीद लेती है। अगले दिन जांगसू को इस किलर का कॉल आता है और वह पेमेंट करने के बाद डिलीवरी लेती है, लेकिन जब मशीन आती है तो जांगसू को पता चलता है कि ये तो खराब है।
जांगसू का गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच जाता है। वो महसूस करती है कि उसे बुरी तरह धोखा दिया गया है। वो तुरंत उसी ऐप पर वापस जाती है, लेकिन वहाँ सेलर की कोई जानकारी नहीं मिलती और उसका फोन भी बंद आता है। दरअसल सेलर ने चालाकी से अपनी प्रोफाइल डिलीट कर दी थी। अब जांगसू साइबर सेल की मदद लेने जाती है, लेकिन ऑफिसर नासुंग और डिटेक्टिव किमसुंग उसकी ज्यादा मदद नहीं कर पाते। वो उसे बताते हैं कि हाल के महीनों में ऐसे हजारों केस दर्ज हुए हैं, इसलिए उसे अपने केस के लिए तीन चार महीने का इंतजार करना ही होगा। जांगसू अपने बॉस और दोस्त से इस स्कैम के बारे में बात करती है। फिर वो एक नई वॉशिंग मशीन खरीदने जाती है, लेकिन उसे पता चलता है कि डिलीवरी और इंस्टॉलेशन में तीन दिन लगेंगे। जांगसू का गुस्सा और बढ़ जाता है क्योंकि अब उसे अपने कपड़े पब्लिक वॉशिंग स्टोर में धोने पड़ते हैं और वो अपने साथ हो रही इन घटनाओं का दोष उस स्कैमर पर डालती है और गुस्से में उस स्कैमर को ढूंढने में लग जाती है। वो अलग अलग ऐप्स और वेबसाइट पर पूरी रात जागकर उस स्कैमर की खोज करती है और फिर एक संकेत मिलता है। स्कैमर की एक खास पहचान थी, वो हमेशा एक ही जैसा डिस्क्रिप्शन इस्तेमाल करता था कि उसे जल्दी से अब्रॉड शिफ्ट होना है, इसलिए वो अपना सामान बेच रहा है। जांगसू को यकीन हो जाता है कि यही वो स्कैमर है और अब वो उसे पकड़ने का मन बना चुकी है। जांगसू उस धोखेबाज के पोस्ट किए गए एड्स के नीचे comment करना शुरू करती है कि ये एड देने वाला एक स्कैमर है और लोगों को चेतावनी देती है कि कोई भी इसका प्रोडक्ट ना खरीदे। इसी बीच हमें दूसरी ओर उस स्कैमर का पूरा सेटअप दिखाया जाता है। वो एक प्रोफेशनल हैकर की तरह सब कुछ प्लान करता था। स्कैमर अपने मॉनिटर पर देखता है कि जांगसू वही लड़की है जिसे उसने पहले धोखा दिया था और अब वो उसके काम में रुकावट डाल रही है। वो तुरंत जांगसू को मैसेज करता है और उसे चेतावनी देता है कि वो comment करना बंद कर दे और इन सबसे दूर रहे, लेकिन जांगसू अपना गुस्सा रोक नहीं पाती और उसे धमकाने लगती है। वो उसे गालियां देती है और बताती है कि आने वाले तीन दिन में वो उसे ढूंढ निकालेगी और पुलिस को सौंप देगी। इसके बाद स्कैमर का कोई जवाब नहीं आता, लेकिन स्कैमर के कंप्यूटर स्क्रीन पर चमकते हुए कोड्स, उसका गुस्से में माउस घुमाना और माहौल में बढ़ता तनाव समझने के लिए काफी था कि वो अपने सेटअप में कुछ खतरनाक प्लान कर रहा है। अगले दिन जांगसू के साथ अजीब घटनाएं होने लगती है। उसे अनजाने कॉल्स आने लगते हैं जिसमें लोग पूछते हैं कि उसने जो वॉशिंग मशीन फ्री में डोनेट का ऐड डाला है वो उन्हें चाहिए। दिन भर में जांगसू को सैकड़ों कॉल्स आते हैं। फोन की घंटियों से परेशान जांगसू की बेचैनी बढ़ती जाती है और चेहरे पर घबराहट साफ दिखती है। शाम को जब वो घर लौटती है तो डिलीवरी वाले उसके घर में खाना लेकर आ जाते हैं, जबकि उसने कुछ ऑर्डर ही नहीं किया होता। जांगसू समझ जाती है कि ये सब उस स्कैमर का ही काम है। अगले दिन वो वापस से साइबर क्राइम ऑफिस जाती है, लेकिन वहाँ के ऑफिसर उसकी ज्यादा मदद नहीं कर पाते और उसे अपना नंबर बदलने की सलाह देते हैं। यहाँ डिटेक्टिव किम सुंग प्लान बनाता है कि वो उस आदमी के पते पर जाएगा जिसने ये सभी ऑर्डर्स जांगसू के घर पर भेजे थे। जब किमसुंग उस पते पर पहुंचता है तो दर्शकों को पता चलता है कि ये तो नायोंग का पता है। वहाँ के केयर टेकर उसे नायोंग का नंबर देती है, लेकिन उसका फोन बंद आता है। केयर टेकर कोई भी कानूनी कागजात न होने के कारण किमसुंग को अपार्टमेंट में जाने की अनुमति नहीं देती, लेकिन वे लोग नोयोंग के नंबर की डिटेल्स निकालने की कोशिश में लग जाते हैं। जब जांगसू घर पहुंचती है तो उसे लगता है कि कोई उसके घर में आ चुका है। जांगसू का चेहरा डर से सफेद पड़ जाता है और वो तुरंत डिटेक्टिव किमसुंग को बुलाती है। जब वे लोग जांच करते हैं तो उन्हें कैमरे की कोई भी फुटेज नहीं मिलती। अपार्टमेंट का मालिक बताता है कि हर जगह कैमरा नहीं लगा सकते क्योंकि दूसरे के रहने वालों की प्राइवेसी का भी सवाल है, लेकिन तभी दो लोग डिलीवरी लेकर वहां आ जाते हैं। अब किमसुंग को शक हो रहा था कि कुछ बड़ा गड़बड़ है। दूसरे दिन वहां एक कैमरामैन आता है और जांगसू के रूम के बाहर एक कैमरा सेट कर देता है ताकि जो कुछ भी हो वो सब रिकॉर्ड हो सके। जांगसू जब अपने वर्क प्लेस जाती है तो अचानक उसकी माँ का मैसेज आता है। उसकी माँ उसे दस लाख मांग रही होती है। जांगसू को थोड़ा अजीब लगता है और उसे शक भी होता है। वो माँ से पूछती है, पापा कहाँ है? उसकी माँ जवाब देती है, वो तो काम पे गए हैं। यह सुनते ही वो समझ जाती है कि यह वही स्कैमर है जिसने उसकी माँ का नंबर भी हैक कर लिया है, क्योंकि जांगसू के पिता तो कई साल पहले ही गुजर चुके थे। रात को जांगसू के अंदर डर और ज्यादा गहरा हो जाता है जब कुछ अजनबी लोग उसके अपार्टमेंट में घुसने की कोशिश करते हैं। उन्हें जांगसू का एड्रेस एक अडल्ट वेबसाइट पे मिला था जिसमें झूठ लिखा गया था कि जांगसू आज उपलब्ध है। जांगसू की परेशानी दिन ब दिन बढ़ती जा रही थी। उस स्कैमर ने जांगसू को उसकी सारी पर्सनल डिटेल भेजकर यह बात तो क्लियर कर दी थी कि वो जांगसू की हर बात जानता है। अब जांगसू पूरी तरह से डर चुकी थी और उसका विश्वास पूरी तरह से हिल चुका था। अगले दिन जांगसू डिटेक्टिव किमसुंग से मिलने जाती है। जांगसू की हालत इतनी खराब होती है कि किमसुंग को तुरंत समझ में आ जाता है कि मामला बहुत गंभीर है। किमसुंग और जांगसू नोयुंग के अपार्टमेंट में जाते हैं क्योंकि यही एकमात्र लीड उनके पास थी। किसी तरह से वो केयर टेकर को मनाते हैं और अपार्टमेंट के अंदर पहुंचते हैं, लेकिन जब वो अंदर जाते हैं तो सन्नाटा पसरा होता है और हर चीज गायब होती है। उस स्कैमर ने नोयुंग के घर का सारा सामान बेच दिया था और फिर जैसे ही उन्होंने कमरे की तलाशी ली उन्हें नोयुंग की लाश मिलती है। यह नजारा सबके रोंगटे खड़े कर देता है। जांगसू अब किम को समझाती है कि यह किलर नोयुंग की आईडी से लोगों को चीट कर रहा था, तो किमसुंग के चेहरे पर चिंता और गहरी हो जाती है। फॉरेंसिक टीम को यहाँ कोई भी फिंगरप्रिंट्स नहीं मिलते, जिससे केस और पेचीदा हो जाता है। जांगसू की हालत अब और ज्यादा खराब हो चुकी थी। वो लगातार डर और बेचैनी में थी। उधर साइबर टीम के ऑफिसर जब नोयुंग के फोन और आईडी की जांच करते हैं तो एक खौफनाक सच्चाई सामने आती है। यह किलर सामान बेचने के बहाने लोगों के घर जाता था, वहां जाकर उन्हें मार डालता और उनके घर का सारा सामान बेच देता। वो उन लोगों को सामान ऐसी वेबसाइट पर और ऐप्स पर बेचता था जहां से जांगसू ने भी अपनी वॉशिंग मशीन खरीदी थी। जब उस घर का सारा सामान बिक जाता तो वो अगला शिकार ढूंढने के लिए निकल पड़ता और यही उसका तरीका था पैसे कमाने का। अगर कोई भी व्यक्ति इस स्कैमर के पीछा करने की कोशिश करता तो वो उन्हें मानसिक तौर पर परेशान करने लगता, ठीक वैसे ही जैसे वो जांगसू को कर रहा था। वैसे किमसुंग की टीम के पास ऐसा ही एक और केस भी आता है जिसमें एक लड़की को भी इसी स्कैमर ने अपना शिकार बनाया था। जांगसू अब अपने अपार्टमेंट को भी चेंज करना चाहती थी, लेकिन कॉन्ट्रैक्ट की वजह से वो ऐसा नहीं कर पा रही थी। डर ने उसे इतना जकड़ लिया था कि जब उसका बॉस उससे मिलने आता है तो जांगसुंग उसे भी स्कैमर समझने लगती है। उसकी मानसिक स्थिति बुरी तरह से बिगड़ रही थी। अब तो स्थिति इतनी खतरनाक हो गई थी कि स्कैमर जांगसू के अपार्टमेंट में आकर उसके सामानों से छेड़छाड़ भी करने लगा था। तो किमसुंग की टीम को अभी भी कोई ठोस लीड नहीं मिल पा रही थी। जांगसू की तबीयत इसी मानसिक तनाव से इतनी बिगड़ जाती है कि डिटेक्टिव किमसुंग को उसे अस्पताल में भर्ती करवाना पड़ता है। दूसरी तरफ उन्हें पता चलता है कि राज्य के अलग अलग हिस्सों से अब तक नोयुंग जैसे छह केस और दर्ज हो चुके हैं, लेकिन पुख्ता सबूतों की कमी की वजह से यह खतरनाक स्कैमर अब भी खुलेआम घूम रहा था।
अस्पताल से निकलने के बाद जांगसू इस डरावनी स्थिति से निपटने का एक मुश्किल फैसला करती है। वो स्कैमर के साथ समझौता करने का निर्णय लेती है। स्कैमर उसे कहता है कि वो जांगसू को और परेशान न करने के लिए तैयार है, पर बदले में उसे 10 मिलियन कोरियन वोंग की रकम देनी होगी। स्कैमर जांगसू से कहता है कि वो पैसे निकालकर अपने फोन को बंद कर ले और रात को 10 बजे अपने फ्लैट में उसका इंतजार करे। जांगसू के दिल में डर और घबराहट का तूफान उठता है, लेकिन उसके पास और कोई रास्ता नहीं बचा था। डिटेक्टिव किमसुंग जब अस्पताल कॉल करता है तो उसे पता चलता है कि जांगसू अस्पताल से जा चुकी है। इधर ऑफिसर नासुंग को जांगसू के अपार्टमेंट के बाहर एक बाइक राइडर का फुटेज मिलता है। यह वही बाइक थी जो हर बार वारदात के वक्त अपार्टमेंट के बाहर दिखती थी। नासुंग को यह शक होता है कि यह स्कैमर हो सकता है। वह तुरंत इस बात की जानकारी किमसुंग को देता है, लेकिन जांगसू का फोन बंद होने की वजह से किमसुंग खुद जांगसू के अपार्टमेंट के बाहर उसका इंतजार करने लगता है। उसी समय जब किमसुंग और नासुंग आपस में बात कर रहे होते हैं, अचानक से स्कैमर डिटेक्टिव किमसुंग पर हमला कर देता है। वो उसे बेहोश कर देता है और जांगसू के फ्लैट का ताला खोलने की कोशिश करता है। तभी जांगसुंग का बॉस वहां उससे मिलने आता है, लेकिन स्कैमर उस पर भी बेरहमी से हमला कर उसकी जान ले लेता है। कुछ समय बाद जब जांगसू अपने अपार्टमेंट में पहुंचती है तो वो देखती है कि स्कैमर पहले से ही वहां मौजूद है। अब वह स्कैमर की अगली शिकार थी। स्कैमर उसे मारकर उसके फ्लैट पर कब्जा करना चाहता था। यहीं पर यह भी खुलासा होता है कि वही आदमी जिसने जांगसू के अपार्टमेंट के बाहर कैमरा लगाया था, असल में वही स्कैमर था। स्कैमर जांगसू को जबरदस्ती अपनी कार में डालता है, लेकिन इसी बीच ऑफिसर नासुंग वहां पहुंच जाता है और किमसुंग को भी होश आ जाता है। दोनों मिलकर स्कैमर का पीछा करते हैं और उनके बीच एक खतरनाक चेस शुरू हो जाती है, पर दुर्भाग्य से नासुंग और स्कैमर की कार का जबरदस्त एक्सीडेंट हो जाता है। स्कैमर मौके का फायदा उठाकर जांगसू को वहीं छोड़कर भागने में कामयाब हो जाता है, लेकिन इस दुर्घटना में नासुंग बुरी तरह से घायल हो जाता है और उसकी मौत हो जाती है। इस हादसे के बाद किमसुंग को केस से हटा दिया जाता है और यह केस दूसरे अधिकारियों को सौंप दिया जाता है। नासुंग की मौत ने किमसुंग को अंदर से झकझोर दिया था, लेकिन कुछ दिनों बाद किमसुंग फिर से जांगसू से मिलता है, क्योंकि इस बार यह सिर्फ एक केस नहीं था, यह उसकी दोस्ती का बदला था। किमसुंग के सबसे अच्छे दोस्त नासुंग की जान इस स्कैमर ने ली थी और अब किमसुंग उसे हर हाल में पकड़ना चाहता था। किमसुंग कई दिनों से इस स्कैमर को ट्रेस करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन उसका कोई भी सुराग नहीं मिल पा रहा था। आखिरी बार जांगसू ही थी जिसने स्कैमर का पता लगाया था, इसलिए इस बार भी किमसुंग को जांगसू की मदद की जरूरत थी। अब ये लोग फिर से अलग अलग ऐप्स पर स्कैमर के द्वारा पोस्ट किए विज्ञापनों की खोज में जुट जाते हैं, लेकिन इस बार वे जांगसू की दोस्त दलजा के आईडी का इस्तेमाल करते हैं ताकि स्कैमर का ध्यान न जाए। वे सभी संदिग्ध व्यक्तियों से सामान खरीदने का काम शुरू करते हैं। जांगसू दलजा का भेष बनाकर हर बार इनसे मिलती है, जबकि डिटेक्टिव किमसुंग इस पूरे मामले पर नजर रखता है और एक दिन उन्हें आखिरकार एक नए भेष में स्कैमर मिल ही जाता है। जांगसू उसे उस प्रोडक्ट की जांच करने का बहाना बनाकर उसे बिल्डिंग में ले जाती है जहां उसके निर्माण का काम चल रहा होता है। वह तुरंत किमसुंग को इन्फॉर्म करती है, लेकिन स्कैमर असल में जांगसू को पहचान चुका होता है और वो वापस से जांगसू पर जानलेवा हमला करता है। पर इस बार जांगसू भी फाइट बैक करती है और उसे कड़ी टक्कर देती है, लेकिन ठीक समय पर किमसुंग वहां पहुंच जाता है और दोनों मिलकर स्कैमर से लड़ते हैं। लेकिन यह स्कैमर दोनों के मुकाबले काफी मजबूत साबित होता है। किमसुंग को यह एहसास होता है कि वे इस स्कैमर से अकेले नहीं जीत सकते, इसलिए किमसुंग स्कैमर को लेकर बिल्डिंग से नीचे कूद जाता है।
हालांकि ये स्कैमर अभी भी जिंदा रहता है। उसके बाद दोनों एकजुट होकर स्कैमर को मार डालते हैं। इस जीत के साथ किमसुंग का बदला पूरा हो जाता है और जांगसू को अपने डर से आजादी मिल जाती है। उनके बीच का यह संघर्ष न केवल उनकी दोस्ती को और मजबूत करता है, बल्कि उन्हें यह एहसास भी दिलाता है कि जब वे एकजुट होते हैं तो किसी भी मुश्किल का सामना कर सकते हैं। और ये फिल्म यहीं पे खत्म हो जाती है।